हे गास आज हम बात करेंगे इस वाले वीडियो में तीन नए फोन के बारे में POCO X2, Redmi Note 9 Pro and Realme 6 Pro जो कि अभी मार्केट में निवली लॉंच हुए हैं तो जो उनकी फीचर से हैं वो काफी जादा ही सिमिलर से हैं आपस में ही तो लोगों को काफी जादी Refetu की वो अपने लिए कौन फोन ले हैं अपने लिए अपने भचेकॉडिण तो मैं आपको इस वीडियो में सुन को ऐता कि बताऊंगा कि कौन फोन यह आपके लिए थो देखते हैं कौन सा फोन हे वो जो बीस है आपके लिए य्ज़ो तो कैसे हम बात करें से पहले इनकी प्राइस और वेरियंट के बारे में तो जो हमारा POCO X2 है वो 6 प्लस 64 GB के जो वेरियंट है वो 50,999 रूपीज है और जो इसका नेक्स्ट वेरियंट है 8 प्लस 256 GB उसका प्राइस है 19,999 रूपीज और अगर हम बात करें Realme 6 Pro के बारे में तो इसका जो 6 प्लस 64 GB का जो वेरियंट है वो है 16,999 रूपीज और जो इसका 8 प्लस 128 GB का जो वेरियंट है वो है 18,999 रूपीज और वहीं अगर बात करें Redmi Note 9 Pro के बारे में तो जो इसका 4 Plus 64 GB का जो variant है वो 12,999 रूपीस है और इसका 6 Plus 128 GB का जो variant है वो है 15,999 रूपीस जो जो हमारा सबसे पहला parameter है compare करने का वो है display को कि किसी फोन में क्या होता है कि display सबसे important factor होता है तो अगर हम बात करें POCO के बात तो उसमें 6.67 inches full HD plus 120 Hz resolution display देखनों को मिल जाता है और वहीं हमें Realme में 6.4 inches full HD plus 90 Hz के display देखनों को मिलता है और Redmi Note 9 Pro में 6.67 inches full HD plus resolution का display देखनों को मि बात करेंगा battery capacity और battery backup के बारे में तो हमें POCO X2 में 4500 mAh की बैटरी देखनों को मिल जाता है जो 27W fast charging support करता है वहीं अगर हम बात करें Realme 6 Pro के बारे में तो हमें 4300 mAh की बैटरी देखनों को मिल जाता है प्लस यह जो फोन है 30W fast charging support करता है वहीं अगर Redmi Note 9 Pro की बात करें तो इस इसमें हमें 5200 mAh की बैटरी प्लस 18W fast charging support देखनों को मिल जाता है और यह जो तीरो फोन है उसमें हर त्रेकर आपको sensors देखनों को मिल जाता है और इसमें अगर हम बात करेंगे camera features के बारे में तो हमें POCO X2 में जो quad rear camera वो देखनों को मिलता है जो की है 64 plus 2 plus 8 plus 2 megapixel का और इसमें 2 plus 12 plus 8 plus 2 megapixel का और वहीं हमें front में dual camera देखने को मिल जाता है जो की है 16 plus 8 megapixel का वहीं हमें redmi note 9 pro के बारे में तो redmi note 9 pro मे require quad camera देखने को मिल जाता है 48 plus 8 plus 5 plus 2 megapixel का वहीं हमारा front camera है 16 megapixel का तो गैसे हम बात करेंगे मेन कॉंपोनेंट किस भी फोन के बारे में तो वह होता है प्रोसेसर तो अगर हम बात करेंगे इस प्रोसेसर के बारे में तो हमें POCO X2 में Snapdragon 730G Octa-Core processor देखने को मिल जाता है वही हमें Realme 6 Pro में Snapdragon 720G Octa-Core processor देखने को मिलता है और Redmi Note 9 Pro में भी हमें 720G Octa-Core processor देखने को मिल जाता है और यह जो तीनो फोन है उसमें same GPU है Adreno 618 दे रखा है इस वाले फोन में तो अगर हम इसके बात करेंगे Gaming Point of View से तो यह जो फोन है वो अच्छा है प्राइस है अपने budget range के मताविक अब mid range phone के लिए यह जो प्राइसर वो काफी ज्यादा ही अच्छा है तो आप इस phone को consider कर सकते हैं अगर आप gaming के लिए ले रहे हैं तो अगर बात करें मेरे opinion के बारे में कि आपको कौन सब फोन लेना चाहिए इन तिनों में से तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप realme 6 pro के साथ है क्योंकि जो इसमें जो processor है जो camera है जो इसमें overall phone है इसमें वो पूरा best phone है यह आपके लिए तो अगर आप heavy gamer है तो भी आपके लिए best है अगर आप general purpose जैसे कि आप अगर आप photo clicks करते हैं तो यह आपके लिए phone best है अगर आपका budget है वो इतना नहीं है अगर आपका budget 12-13,000 है तो उस range के मुताबए आपका जो Redmi Note 9 pro वो सबसे best phone है आपको फोन के साथ जा सकते हैं क्योंकि उसमें सिर्फ इन फोन के साथ क्या है कि जो processor है वो दोनों में सेम है ठीक है और उसमें थोड़ा बहुत कमी किया है वो इन फोन के बारे में तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्रीज वीडियो को लाइक करें शेर करें अपने दोस्तों के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है ताकि मुझे और थोड़ा motivation बिलते रहे हैं मैं आपके लिए क